पित्त जिन्दगी भर आपका ठीक रहे, आपको तकलीफ ही ना आए, तो कहते हैं देशी गाय का घी खाईए पित्त को जिन्दगी भर सम रखने के लिए, अगर कोई एक चीज उन्होंने बताई है, सबसे अच्छी वैसे तो उन्होंने सैक्डों चीज़ें बताई है, सबसे अच्छी तो उसकी उपर की शिरिणी में गिनती है घी, घी बाने गाय का घी बहस के घी के लिए उन्होंने बोला है लेकिन उन्होंने कहा है कि वो एक ही कैटेगरी के लोगों के लिए है जो कुष्टी लड़ते है कुष्टी लड़ते हैं बहने पहलवानी करते है दंड बैठक लगाते हैं पहलवानी करते हैं वो भूमाते हैं इनके लिए उन्होंने कहा है कि ये गाय का घी कभी न खाएं, ये भैस का ही घी खाएं, क्योंकि होना ही उनको भैस के जैसा है। जो कुष्टी लड़ रहे हैं, अखाडे में दंड बेठक लगा रहे हैं, मुगदर घुमा रहे हैं वगरा वगरा, इनके लिए है भैस का घी। बागवट जी कहते हैं कि वो अगर गाय का घी खाएंगे तो बीमार पड़ेंगे। और आपने अगर भैस का घी खाया तो आप तकलिफ में आएंगे। तो जिन्दगी बर पित आपका ठीक रहे, पित से होने वाली बीमारियां ना हो, तो आप गाय का घी खाते रहें।